चैनल में स्वागत है। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो देखिए यहाँ पे सब्सक्राइब का लाल बटन है, प्रेस कर दीजिए, बेल आइकन भी दबा दीजिएगा ताकि आपको नए वीडियो की सूचना मिलती रहे। IDFC first bank के बारे में बात करेंगे। आज मैं ज़्यादा बहुत ज़्यादा डेटा दिखाने वाला नहीं हूँ या बहुत ज़्यादा बात करने वाला नहीं हूँ। छोटा वीडियो इसलिए बनाना चाहता हूँ कि इकरा जो रेटिंग कंपनी है उसने जो है IDFC first bank को और कुछ और I yes bank को भी डाउनग्रेड किया है। तो IDFC first bank के मैं फेवर में बात नहीं करूंगा, ऐसा कुछ नहीं। मैं कोशिश करूंगा कि जो हमारे रिटेल निवेशक हैं उनको थोड़ी सी बात मोटी मोटी समझ में आ जाए कि आखिर कैसे क्या होना चाहिए, क्या रणनीति होनी चाहिए, क्या हमें माल बेच देना चाहिए या हमें बने रहना चाहिए, क्योंकि लोगों ने बहुत ज़बरदस्त खरीदारी की हुई है IDFC first bank पे। तो IDFC first bank का जो स्टॉक प्राइस है बयालीस रुपये पैंसठ पैसे पे जो है ट्रेड किया लास्ट टाइम इसने बीएसई पे जो मई बाईस मई 2019 से चार बजे का इसका लास्ट क्लोजिंग प्राइस बयालीस पैंसठ का है और लो बनाया था फिफ्टी टू वीक थर्टी रुपये सत्तर पैसे और थर्टी टू रुपया मतलब बत्तीस रुपये सत्तर पैसे और हाई बनाया था छप्पन रुपये पचासी पैसे का साल का हाई है। तो हाई से काफ़ी अभी नीचे आ चुका है ये। लेकिन आज जो कुछ मार्केट में कि IDFC first bank में भयानक गिरावट आई है, भयानक गिरावट आई, कहाँ भयानक गिरावट आई अब मुझे बताइए ना, भयानक गिरावट कहाँ पे है? भयानक गिरावट उसे कहते हैं जैसे yes bank में आई थी कि जहाँ दो सौ तीस रुपये के तैंतीस रुपये के भाव पे ट्रेड कर रहा था और उनके रिजल्ट्स ख़राब आए और सीधे 170 पे आ गया था। तो भयानक गिरावट वो है, एक दिन में तीस तीस परसेंट के आसपास टूट जाना वो भयानक गिरावट है। इसमें आज बहुत ज़्यादा गिरावट नहीं आई है क्योंकि इनकी इस बैंक की भी रेटिंग डाउन की गई है। अब ये क्या होता है कि रेटिंग किस लिए डाउन की जाती है, आइए मैं बताता हूँ। मैं ये नहीं बताऊँगा क्यों और कैसे। ये फॉरेन इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स जो हैं इसमें इंक्रीज़ कर रहे हैं, इस बैंक में अपनी होल्डिंग इंक्रीज़ कर रहे हैं। क्या इनको नहीं पता है कि बैंक अभी कुछ नहीं है, अभी शुरुआत है, बैंक ने अभी कैपिटल फर्स्ट से मर्ज किया हुआ है तो इसको अभी दो तीन क्वार्टर में समय लग जाएगा, फिर प्रॉफिट आगे आवे ना आवे, या ऐसे ही प्रोविजनिंग कर करके जो इनका एनपीए है, जो नॉन परफॉर्मिंग एसेट्स है, उसी की प्रोविजनिंग करते रहेंगे। क्या इनको नहीं पता है? ये अपनी होल्डिंग इंक्रीज़ करते जा रहे हैं। क्या म्यूचुअल फंड्स को नहीं मालूम है? ये भी अपनी होल्डिंग इंक्रीज़ करते जा रहे हैं। म्यूचुअल फंड्स की नौ स्कीम्स हैं और एक सौ बहत्तर एफ I I S हैं और प्रमोटर्स के पास ज़बरदस्त होल्डिंग है फोर्टी परसेंट के आसपास, और इंडिविजुअल्स ने भी काफ़ी ज़बरदस्त ख़रीदारी कर रखी, देखिए बीस परसेंट के आसपास है। तो किसी की डाउनग्रेड करने से एक शॉर्ट टर्म प्रॉब्लम है जो कि एक समय के बाद ठीक हो जाती है। अब होना क्या चाहिए, उनका कहना है कि अभी आने वाले समय में जिस प्रकार से ब्रांचेस वगैरह ओपन कर रहे हैं तो इनको एक्सपेंशन में काफ़ी पैसा इनका लग रहा है, इस वजह से अभी इनके प्रॉफिट में अभी कुछ बैलेंस शीट में ज़बरदस्त कुछ ऐसा बदलाव नहीं आएगा। तो क्या ब्रांचेस बढ़ाना, एक्सपेंशन करना क्या कोई ख़राब बात है? अगर अपनी ट्रेजरी के द्वारा अपने ब्रांचेस बढ़ाएंगे, करंट सेविंग अकाउंट के माध्यम के द्वारा अपनी, और होलसेल तो नहीं रिटेल बैंकिंग, क्योंकि अभी जो इनका मैनेजमेंट वी वैद्यनाथन साहब भी एक एक्सपीरियंस्ड आदमी हैं, आईसीआईसीआई बैंक में एक लंबे समय तक ये बने रहे और उस बैंक को ऊपर लाने में इनका ही बहुत बड़ा योगदान रहा, ऐसा मैंने पढ़ा है, ऐसा मैंने जाना है। तो उनको क्या ये नहीं पता है कि भैया हमें थोड़ा रिटेल बैंकिंग में ज़्यादा फोकस करना चाहिए बजाय होलसेल या कॉरपोरेट बैंकिंग में, क्योंकि उसमें एनपीए ज़्यादा बढ़ जाता है। और जो अभी तक के जो एनपीएस थे उन, इसलिए उन्होंने प्रोविजनिंग की भैया जो भी बैड लोन्स थे, जो भी, जो भी डेटर्स थे, अब उनसे मुझे कोई संभावना नहीं कि उनसे मुझे पैसा मिलेगा या नहीं मिलेगा, इसलिए मैं लॉस दिखा रहा हूँ, बात ख़त्म कीजिए, अभी आगे का फोकस करते हैं, ये उनका मकसद हो सकता है। एक बात और उनका कहना है कि आने वाले पाँच सालों में जो इनका बीस हज़ार करोड़ का कैपिटल है, इसको एक लाख करोड़ का करना चाहते हैं। तो जब एक लाख करोड़ का करना चाह रहे हैं तो क्या शेयर प्राइस यही रहेगा? शेयर प्राइस भी तो कई गुना हो जाएगा। तो जो जिन्होंने इन्वेस्ट किया हुआ, हुआ है तो उनको ज़बरदस्त रिटर्न मिलेगा ऑब्वियसली। और इनका ये भी कहना है कि HDFC bank जैसा बनाऊंगा, ऐसा मैनेजमेंट ने इंटरव्यू में भी कहा। तो HDFC एक उनके लिए एक आइडल है, मतलब कि एक लक्ष्य है कि उनके जैसा बनना है। तो उस तेज़ी से इनको उस दिशा में काम करना होगा कि, कि HDFC का कैसा, उनके सबसे ज़्यादा उनका रिटेल से रेवेन्यू है। तो इस दिशा में ये एक बैंक काम कर रही है, अपने ब्रांचेस वगैरह, अपने एटीएम्स वगैरह एक्सपेंशन कर रही है, बढ़ा रही है। अब ये छः महीने में कोई चमत्कार तो करने देगी, एक साल में कोई चमत्कार तो करने देगी। तो इस वजह से अभी कैपिटल फर्स्ट से मर्ज हुई है तो इसको थोड़ा समय लगेगा। लेकिन जिन्होंने अभी लेके रखा हुआ है तो ऐसा ही नहीं कि अभी वो बयालीस रुपये पे ट्रेड कर रहा है तो हो सकता है बीस रुपये हो जाए, बीस रुपये से हो सकता है ज़ीरो हो जाए, ऐसा हो जाएगा क्या? क्या ज़ीरो से डिलिस्ट हो जाएगी क्या? कभी नहीं होगी। बैंक है, बैंक हर इंडस्ट्री से, हर कस्टमर से जुड़ी रहती है। बैंक का काम ही है पैसा दे के पैसा ब्याज कमाना। तो ये चलती रहेंगी। बैंक ही हैं जो सारी इंडस्ट्री से जुड़ी होती हैं, इनका धंधा कभी फ्लॉप होने वाला नहीं। हाँ, निर्भर ये करता है कि कैसे बैंक परफॉर्म करेगी, उसके मैनेजमेंट पे, उसके ट्रेजरी पे, उसके रिटेल आय पे, सब पे निर्भर होता है, रिटेल बैंकिंग पे। जिस दिन का रिटेल बैंकिंग अच्छा हो जाएगा, होलसेल बैंकिंग कम हो जाएगी, या फिर होलसेल बैंकिंग में भी अगर उनका एनपीए नहीं बढ़ेगा, और तो इस वजह से मैं ये कह रहा हूँ कि घबराने की, डरने की कोई ज़रूरत नहीं है कि आप पैनिक में आके अपने स्टॉक्स बेच दो, आप बने रहिए। हाँ, हो सकता है कि अभी और थोड़ा नीचे जाए, तो अगर पैसा थोड़ा थोड़ा लेते रहिए, मत लीजिए, क्वांटिटी आपकी नहीं कम हो रही ना। आपने भरोसा किया, आप लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर्स हैं ना। मैं अपने इन्वेस्टर्स को इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि मेरे जो चैनल में मैं यही सलाह देता हूँ कि लंबे समय के लिए, दो साल, तीन साल, पाँच साल, दस साल, पंद्रह साल, बीस साल, HDFC में का भाव था पचास रुपये दो हज़ार तीन में, वो सोलह सत्रह साल पहले, आज जाके वो बाईस तेईस रुपये पे है। तो थोड़ा समय लग जाता है ना, पंद्रह सोलह साल लगे उसको, तो इसमें भी थोड़ा पेशेंस रखिए। हालांकि अब पहले की अपेक्षा अब ज़्यादा ग्रोथ हो रही है, टेक्नोलॉजी के माध्यम से लोग जागरूक हो रहे हैं, लोग है ना, तो बहुत बहुत इंडस्ट्रीज़ बढ़ रही हैं, तो बहुत ज़्यादा एक्सपेंशन है। चार पाँच सालों में आने वाले में सबको अच्छा रिटर्न मिलेगा। अगर कोई स्टेबल गवर्नमेंट आती है, नहीं भी आती, दूसरी गवर्नमेंट भी कोई आती है, तो भी उन पर बहुत ज़्यादा प्रेशर रहेगा कि भाई पुरानी गवर्नमेंट तो इतना विकास करती थी, आप तो कर ही नहीं रहे, तो ज़बरदस्त प्रेशर रहेगा, तो आप बेफिक्र रहें। तो IDFC first bank की शेयर होल्डिंग भी आप देख चुके हैं। फाइनेंशियल तो ऑब्वियसली इन्होंने लॉस ही दिखाया था, लेकिन देखिए जहाँ दिसंबर अठारह में इन्होंने पंद्रह सौ अड़तीस करोड़ का लॉस दिखाया था, तो यहाँ पे कम दिखाया है इस बार मार्च उन्नीस में के क्वार्टर में दो सौ अठारह, तो लॉस दिखाने में भी अभी इन्होंने पचासी परसेंट की कमी है तो प्लस में, तो इस वजह से धीरे धीरे चीज़ें कम करते करते अब देखिए एनपीए, हालांकि एनपीए इस क्वार्टर में बढ़ा, लेकिन हम अगर ईयर ऑन ईयर देखेंगे तो एनपीए यहाँ पे कम हुआ है, और इंटरेस्ट अर्निंग भी इनकी बढ़ी थी, और नेट प्रॉफिट में भी यहाँ लॉस है, डेफिनेटली लॉस है, क्योंकि अभी प्रोविजनिंग की है इन्होंने, तो इस वजह से अभी ये फेयर वैल्यूएशन पे, अट्रैक्टिव वैल्यूएशन पे ट्रेड कर रहा है। और बाकी आप देख ही चुके हैं मार्केट कैप वगैरह। हाँ, बुक वैल्यू देखिए थर्टी फोर की है और फेस वैल्यू अभी भी दस की है और डिलीवरेबल है forty four point ninety five percent के आसपास। तो घबराएं नहीं, मैं बस इतनी सी बात कहना चाह रहा था कि आप रिटेल इन्वेस्टर्स घबरा पैनिक में आके बेचे नहीं, थोड़ा सा पेशेंस रखिए, हाँ थोड़ा समय दीजिए इस बैंक को, हो सकता है अच्छा करो। और मैं इस बैंक के फेवर में भी नहीं बोल रहा हूँ, ऐसा नहीं कि मुझे कुछ पैसा वैसा दिया गया है मैं बोल रहा हूँ। मैंने मार्केट में अभी सुना और पढ़ा कि भाई IDFC first bank में भयानक गिरावट आई है और अभी लोग घबरा जाएँ और बेचना वेचना शुरू करते हैं। कल एक बहुत बड़ा दिन है अपने लिए, अपने देश के लिए कि कल इलेक्शन के रिजल्ट्स अनाउंस होने वाले हैं, तो देखते हैं किसकी गवर्नमेंट बनती है, है ना। तो चलिए मैं अपना वीडियो यहीं पे वाइंड अप करूँगा और आशा है कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। Thank you for watching this video.